जो भी मेरे भाई iQOO Neo 7 को यूज़ कर रहे हो या फिर iQOO Neo 7 को परचेस करने का सोच रहे हो, तो यहाँ पर भाई दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा भाई। कुछ ऐसा प्रॉब्लम फ़ोन के अंदर आ रहा है जिसके बारे में आप लोगों को पहले से अवेयर होना चाहिए, नहीं तो इस बाद में आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम जिसके अंदर फ़ोन का मदरबोर्ड से लेकर फ़ोन डेड भी हो सकता है। दोनों सेम ही है, लेकिन और भी प्रॉब्लम वगैरह फ़ोन के अंदर आ सकता है। क्या प्रॉब्लम है और जिन लोगों को परचेस करना है उनके बारे में या फिर कुछ बताने वाले उसके बाद बताऊंगा ये फ़ोन को परचेस करना ही फिर नहीं, और अगर इसको ना करे तो दूसरा कौन सा फ़ोन को परचेस करे। तो यहाँ पर मैंने ही कुछ दिन पहले वीडियोस वगैरह बना था कि iQOO Neo 7 को परचेस करना चाहिए, लेकिन आज मैं फिर से वीडियो बना रहा हूँ कि iQOO Neo 7 के अंदर प्रॉब्लम आ रहा है। तो भाई ये जो जब मैं वीडियो अपलोड किया था पहले वाला तब कुछ प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन अभी फिलहाल के टाइम पे प्रॉब्लम आ रहा है, इसके लिए मैं वीडियो यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ। जिन लोगों ने अभी तक परचेस नहीं किया उसका सॉल्यूशन तो दे दूंगा, लेकिन जो परचेस कर लिया भाई तुमको भी टेंशन लेना नहीं है। यहाँ पर तुम्हारा भाई तुमको भी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताएगा जिसके बाद ये प्रॉब्लम से आप लोग बाहर निकल सकते हो। प्रॉब्लम क्या है, क्या करना है, सब कुछ बताऊंगा, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे और जो है डिटेल्स में हम लोग बात करने वाले हैं। और ये जो चीज़ है ना हंड्रेड परसेंट भाई हो रहा है लोगों के साथ, उसके बाद ही मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ। इसके लिए भाई वीडियो को हो सके तो लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट वीडियो है और इसको अगर मिस कर दे तो इसके अंदर जो भी चीज़ मैं बताऊँगा शायद आपका हेल्प कर पाए। तो चलो गाइस यार ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके पहले चैनल पर न्यू हो हो सके तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ऐसे वैल्यूएबल और जेन्युइन कंटेंट हम लोग चैनल के अंदर अपलोड करते रहते हैं और आपका हेल्प करने के लिए हमेशा आपके साथ रहते हैं। तो चलो यार कर देना सब्सक्राइब। तो अभी बात करते हैं ये प्रॉब्लम के बारे में। फर्स्ट प्रॉब्लम जो देखने को मिला है भाई, फ़ोन के अंदर बैटरी ड्रेन इशू, ये क्यों हो रहा है, इसको सॉल्व कैसे कर रहा है वो भी मैं आप लोग बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। सो भाई पहले के टाइम पे जब फ़ोन लॉन्च हुआ था, ठीक है, लॉन्च होने के टाइम पे हमारा फ़ोन के अंदर कोई बैटरी ड्रेन इशू वगैरह नहीं था। फाइव थाउजेंड एच का बैटरी है, वन ट्वेंटी वाट का चार्जर है, काफ़ी सही चल रहा था। लेकिन फिलहाल के टाइम पे जो भी यूज़ कर रहा है बीजी अगर आप लोग खेलते हो भाई, मैंने खुद खेला है, मैंने गेमिंग टेस्ट भी किया है, तो मैं आप लोगों को चैनल पर जो वीडियो उसका लिंक दे दूंगा बाद में एंड स्क्रीन पर। लेकिन भाई यहाँ पर जो गेम चलता है ना भाई, साढ़े तीन घंटा, तीन घंटा, साढ़े तीन घंटे से ऊपर नहीं जाता। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है फ़ोन के अंदर? तो फाइव थाउजेंड का बैटरी है, लगभग चार साढ़े चार घंटा उससे भी ज़्यादा गेमिंग यहाँ पर बैकअप देना चाहिए। दूसरे फ़ोन भी देते हैं पाँच घंटा साढ़े पाँच घंटा दे देते, लेकिन ये फ़ोन में ऐसा क्यों? सबसे पहले तो भाई ये प्रॉब्लम नहीं था, जब से फ़ोन के अंदर सेकेंड अपडेट के बाद जो अपडेट्स आया था उसके बाद से ये प्रॉब्लम देखने को मिला है। तो भाई जिन लोगों ने भी अपना फ़ोन को अपडेट किया या फिर अभी तक कर रहे हो भाई, उसको मैं सबसे पहले सबसे बड़ा चेतावनी या फिर अवेयर कर देता हूँ, फ़ोन आपका नहीं टिकने वाला ज़्यादा दिन तक।
यहाँ पर आप लोग मजाक में लेते हो या फिर जो भी सोचते हो मेरे को पता नहीं भाई, मैं सीरियस बोल रहा हूँ। अगर आपका फ़ोन को आपने अपडेट कर लिया या फिर कर रहे हो अभी तक,
पहले अगर दो तीन अपडेट आपने कर लिया तो सही है, और सिक्स महीने तक एक साल तक अगर अपडेट कर लेते हो तो भी यार ठीक ठाक चलता है, लैग वगैरह देखने को मिलेगा फिर भी चलेगा। लेकिन उसके बाद से अगर अपडेट कर लिया फ़ोन में कोई ना कोई इश्यूज देखने को मिलेगा मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है, आप लोग मेरे से सुन लो।
अगर नहीं आया तब मेरे को बताना कि यहाँ पर भाई जो बैटरी ड्रेन इशू आ रहा था वो तो भाई पहले अपडेट के बाद ही, दो तीन अपडेट के बाद ही आ रहा था। तो आपको करना क्या है भाई, अगर आपका फ़ोन अभी तक एंड्रॉयड 14 तक अपडेट तो नहीं आया शायद, और एंड्रॉयड 14 अगर नहीं है तो एंड्रॉयड 13 अगर अपडेट है आपके फ़ोन में तो एंड्रॉयड 13 को आप लोग डाउनग्रेड नहीं करा सकते, क्योंकि फ़ोन यहाँ पर एंड्रॉयड 13 के साथ ही आया था। तो आप लोग पिछले वाले जो वर्जन है आपका या फिर जो स्टेबल वर्जन है उसमें आप लोग अपग्रेड सॉरी डाउनग्रेड करा सकते हो, वो फ्री में देखने को मिलेगा। अगर आप लोग सर्विस सेंटर पर लेके जाते हो, फ़ोन वारंटी के अंदर है, बिना रिस्क का आपका फ़ोन पूरा डाउनग्रेड वो लोग करा देगा।
बाद अभी
फिलहाल के लिए तो ये सब इशू देखने को मिल रहा है, बाद में आप लोग को टच इशू वगैरह भी फ़ोन के अंदर देखने को मिल सकता है, अदर्स भी इशूज़ वगैरह, ग्रीन लाइन इशू जो कि बड़े अपडेट के बाद ही देखने को मिलता है, जो कि मैं आप लोग अगर एंड्रॉयड 14 का अपडेट का वेट कर रहे हो, इतना बड़ा अपडेट शायद इस फ़ोन के अंदर नहीं आया, तो उसके बाद आप लोग को फ़ोन के अंदर ग्रीन लाइन इश्यूज वगैरह भी देखने को मिल सकता है, जो ये कुछ फ़ोन के अंदर भी था Neo 7 में। और अगर बोले गाइस यहाँ पर iQOO 12 का, iQOO 12 के अंदर भी गाइस यहाँ पर ग्रीन लाइन इशू देखने को मिल रहा है, जो कि न्यू फ़ोन है। दो एक फ़ोन के अंदर मतलब कुछ फ़ोन्स के अंदर अभी भी ग्रीन लाइन इशू देखने को मिल रहा है iQOO 12 में न्यू लॉन्च होने के बाद भी।
तो भाई ये जो सारे
प्रॉब्लम से अपडेट करने के बाद ही फ़ोन के अंदर आता है, लेकिन इससे भी ज़्यादा एक बड़ा प्रॉब्लम इस फ़ोन के अंदर है, जो कि भाई यहाँ पर आप लोग या फिर बहुत सारे मेरे भाई सोचते हैं कि फ़ोन के अंदर जो 120 वाट का चार्जर है इसके लिए फ़ोन डेड हो रहा है या फिर इसके लिए बैटरी ड्रेन ज़्यादा हो रहा है। लेकिन iQOO Neo 7 Pro के अंदर भी सेम चार्जर है, Realme GT Neo 3 के अंदर इससे भी ज़्यादा वाट का चार्जर है, 150 वाट का, उसके अंदर भी इतना जल्दी ड्रेन नहीं होता। लेकिन iQOO वाले यहाँ पर अपडेट करने के बाद फ़ोन में ऐसा प्रॉब्लम डाल दिया गया iQOO की तरफ से, ठीक है। और जो iQOO 9 SE है मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ अभी भी, और ये फ़ोन के अंदर भी ये प्रॉब्लम मेरे को देखने को मिला है अपडेट करने के बाद। और जो लोग यार एंड्रॉयड 14 का वेट कर रहे हो भाई, बिल्कुल मैं सजेस्ट नहीं करता 14 को यहाँ पर अपडेट करने का, क्योंकि उसके बाद बैटरी ड्रेन इशू और भी ज़्यादा बढ़ सकता है या फिर बढ़ जाएगा।
लेकिन यहाँ पर भाई फ़ोन में तो ये सब प्रॉब्लम है, लेकिन एलेक्स भाई तुमने तो सजेस्ट किया था फ़ोन को, तो मैंने पहले ही बताया भाई मैंने सजेस्ट किया था फ़ोन को,
अभी भी सजेस्ट कर रहा हूँ। लेकिन ये सब चीज़ को अगर आप लोग मान लेते हो, मान ये सब प्रॉब्लम अगर करोगे कोई भी फ़ोन में, कोई भी फ़ोन में आ सकता है जिसका थोड़ा प्रोसेसर ज़्यादा पावरफुल है, मदरबोर्ड उससे थोड़ा सा कमज़ोर है, या फिर जिस फ़ोन में ज़्यादा ही पावर लगता है या फिर फ़ोन ज़्यादा हीट होता है, उस फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम वगैरह आएगा अगर अपडेट करोगे तो। मैं पर मानता हूँ इस फ़ोन के अंदर 90 एफ इतना अच्छा चलता है कि इस प्राइस के अंदर हम लोग मतलब कोई भी फ़ोन में ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। फिर अभी तक ऐसा कोई फ़ोन नहीं मिला जिसके अंदर इतने स्मूथ हम लोग को 90 एफ देखने को मिलता है। 25,000 के अंदर इसका एट जी वेरिएंट देखने को मिल रहा था अभी फिलहाल के लिए। ये फ़ोन अनअवेलेबल है, लेकिन eight two one twenty eight G B शायद नहीं है, लेकिन आप लोग मार्केट पर परचेस कर सकते हो, मार्केट पे जाके। मैं इसको सजेस्ट अभी भी करता हूँ। और अगर इसको आप लोग नहीं लेना चाहते, इसका ऑल्टरनेटिव आप लोग रियलमी जी टी नियो 3 को ले सकते हो। उस फ़ोन में डेड इशू वगैरह तो नहीं है, लेकिन फ़ोन में अपडेट आने के बाद, अपडेट करने के बाद फ़ोन में बहुत सारा इश्यूज वगैरह उस फ़ोन के अंदर भी हैं। लेकिन भाई यहाँ पर आप लोग मानते क्यों नहीं कि फ़ोन को अपडेट करने के बाद फ़ोन में प्रॉब्लम आता है? बड़े यूट्यूबर का वीडियो देखोगे उधर बताएगा फ़ोन अपडेट करो, ये करो, वो करो, फलाना ढिमकाना। लेकिन भाई यहाँ पर भाई उन लोगों को गलत नहीं बोल रहा, गलत है फिर भी नहीं बोल रहा। लेकिन भाई यहाँ पर आप लोग ना खुद समझो कि अपडेट करने के बाद ज़्यादातर प्रॉब्लम पोको एक्स थ्री प्रो भी अपडेट करने के बाद डेड हुआ था, पोको एक्स थ्री का भी कैमरे पर एक्स टू प्रो का भी डेड हुआ था जो कि अपडेट करने के बाद। ये फिर iQOO Neo 7 भी ज़्यादातर डेड हुआ अपडेट करने के बाद, फ़ोन के अंदर ग्रीन लाइन इशू आता है अपडेट करने के बाद, तो आप लोग को करना क्यों है अपडेट? बैटरी ड्रेन इशू आ रहा है तो ये सब प्रॉब्लम अगर आपको झेलना नहीं है तो फ़ोन को अपडेट मत करो। और अगर न्यू iQOO Neo 7 को परचेस कर रहे हो, जो भी अपडेट फ़ोन के अंदर है ओपन बॉक्स उसको रहने दो, उस पर ही यूज़ करो। कोई भी अपडेट आए बंद कर दो, अपडेट सेक्शन में जाके ऑटो अपडेट को बंद कर दो, अपडेट मत करो। और अगर अपडेट कर लिया फ़ोन को डाउनग्रेड करा लो, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा।
प्रॉब्लम।
और एक प्रॉब्लम यहाँ पर मेरे को लगा है कि यहाँ पर फ़ोन के अंदर जो मीडियाटेक का प्रोसेसर लगा है, मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है, इसके लिए गेमिंग भी काफ़ी अच्छा चल जाता है। लेकिन भाई यहाँ पर फ़ोन के अंदर जो प्रोसेसर का पावर है या फिर हीटिंग मैनेजमेंट है वो उतना ज़्यादा मेरे को खास नहीं लगा। ये प्रोसेसर इतना ज़्यादा स्टेबल है, फिर भी फ़ोन यहाँ पर हीट होता है थोड़ा, और हीटिंग प्रॉब्लम भी अपडेट करने के बाद ही आया है। तो सभी प्रॉब्लम का जो जड़ है भाई अपडेट है, मेरे बात मानो आप लोग ना मानो, लेकिन यही सच है। तो जो मैंने बताया उसको अप्लाई करो, अपडेट मत करो, और जो जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैंने बताया वो भी आप लोग कर लेना। और फ़ोन के अंदर और एक इश्यूज आप लोग को देखने को मिल सकता है अगर आप लोग परचेस करते हो। iQOO Neo 7 का जो फ्रंट कैमरा आप लोग को उतना खास नहीं लगने वाला, क्योंकि फ्रंट कैमरे में यहाँ पर डार्कर टोन थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम को आप लोग सामने रखकर फ़ोन को परचेस करो, नहीं तो मैं अगर होता मैं रिकमेंड करता इस फ़ोन को अपडेट परचेस करने का। लेकिन यहाँ पर जो जो चीज़ मैंने बताया उसको मैं फॉलो करता हूँ और आप लोगों को भी इसके लिए बताया, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर उसको अप्लाई करना, उसके बाद आपका फ़ोन काफ़ी अच्छा चलने वाला है, प्रॉब्लम वगैरह फ़ोन के अंदर नहीं आएगा। तो चलो मेरे भाई, मिलते इससे भी ज़्यादा कोई बढ़िया सा कॉन्टेंट के साथ। Thanks for watching, love you all, bye bye.